Hello friends, Saumya mix vlog में आपका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। देख सकते हैं मैं चावल का पकौड़ी बनाने का तैयारी कर रही हूँ। ये मेरा रात का चावल था जो कि मैं सुबह इसको फैमिली को खिलाऊंगी। इसको न्यू तरीके से उनको पता भी नहीं चलेगा और चावल ख़त्म भी हो जाएगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। तो मैंने फ़र्स्ट चावल ले लिया है, उसमें थोड़ा सा धनिया डाला है और बारीक कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ। प्याज डालने के बाद मैं अब जीरा डालूँगी, हाफ़ टी स्पून जीरा रहेगा। देख सकते हैं मैंने हाफ़ टी स्पून जीरा डाल दिया है। मेरा जीरा पड़ गया है। अब मैं इसमें अजवाइन डालूँगी। सेम हाफ़ टी स्पून अजवाइन रहेगा। अजवाइन का टेस्ट पकौड़े में बहुत अच्छा लगता है। किसी भी चीज़ का आप पकौड़ी बनाइए, अजवाइन ज़रूर डालिए। और मैंने हाफ़ टी स्पून मिर्च डाल दिया है और हाफ़ टी स्पून ही हल्दी पाउडर डाल दिया और अपने स्वाद अनुसार मैं नमक ऐड करूँगी। आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक डाल दीजिए। मैंने डेढ़ करीब के नमक स्पून के करीब नमक डाला है। मैं दो मुट्ठी इसमें बेसन डालूँगी। आप फोर टीस्पून नम बेसन डाल सकते हैं। अब मैं इसको हाथों की मदद से अच्छे से तैयार करूँगी। सारे मसालों को मैं हाथों की मदद से मिला दूँगी। चावल और मसाला मेरा अच्छे से रेड मिल गया है। अब मैं गैस पे कढ़ाई चढ़ाऊँगी, उसमें घी डालूँगी। घी लाल हो जाने के बाद मैं एक छोटा सा टुकड़ा डालूँगी, चेक करूँगी कि मेरा घी लाल है कि नहीं। मेरा घी लाल हो गया है। आप हाथों की मदद से थोड़ा सा दबा के डालिएगा अपना डो, क्योंकि देख सकते हैं मैंने स्टार्टिंग में डाला है, थोड़ा सा फट गया है। आप अच्छे से इसको दबा के डालेंगे तो आपका एकदम परफेक्ट होगा। मैंने फटाफट सारे डो को डाल दिया है। देख सकते हैं जब मैंने दबा के डाला है तो बहुत अच्छा अच्छा गोला गोला रेडी हो गया है। अब मैं इसको एक प्लेट में सर्व करके दिखाऊंगी आपको किस तरह से इसका क्रिस्पीपन आपके कानों में गया ना। अच्छा है ना क्रिस्पीपन इसका। पूरा करारा स्वाद में लाजवाब पकौड़ी बन के तैयार हो गया। आप मिनट के अंदर ही आपके चावल का पकौड़ी रेडी हो जाएगा। एक बार आप अपने फ्रेंड्स को, फैमिली को बना के ज़रूर खिलाइएगा और बताइएगा कमेंट करके कि पकौड़ी कैसा लगा है। Thank you watching my full channel. जाते जाते अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you watching my video.